विपक्ष तो किसी भी नए कानून को अपनी तरह से उसकी व्याख्या करता है। आप कोर्ट में चले जाइएगा, दो वकील बहस करते रहते हैं, एक का बहस सुनिएगा तो लगेगा यही सही है, दूसरे का बहस सुनिएगा तो लगेगा यही सही। तो ये तो तरीका है ना अपना अपना। सरकार ने किस परिप्रेक्ष्य में ये बिल लाया और सरकार को कटघरे में खड़ा करना, मुसलमानों को भड़काना कि ये सरकार पूरी तरह से आपके विरोधी है, और एक तरह से थोड़ा बहुत तो परसेप्शन है ही है कि माइनॉरिटी के पक्षधर नहीं है, क्योंकि बहुत से नेता उनके अपने अपनी तरह से बातों को रखते हैं। लेकिन क्या ये बिल सही में उनके पक्ष में है, उसका कुटपाट कुट पार्ट जो है इनके विरोध में है? तो उन सब के लिए जो हमारे पार्टी का निर्णय है और हमारे नेता का है कि जीपीसी में जाना चाहिए, वाइड इस पर डिस्कशन होना चाहिए। जो इफेक्टिव लोग हैं, जो लोग इससे इसके अंदर आते हैं, उनके बातों को भी सुनना चाहिए, उनके बातों को भी देखना चाहिए, वो बात जायज़ है, वो बात आने वाले भविष्य के लिए अच्छा है और उसको इनकॉर्पोरेट करना चाहिए।
लेकिन आप लोगों पे आरोप लग रहा है कि आप लोग अब मुस्लिम विरोधी हैं, इसलिए बीजेपी के हाथों में जाके बैठ गए।
नहीं, ये ऐसा, ऐसा नहीं, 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 ये है कि ये वो लोग बोल रहे हैं जिन्होंने मुसलमानों के लिए कोई काम नहीं किया। मुसलमानों के लिए काम करना एक बात है, मुसलमानों को प्यार करना एक बात है, मुसलमानों के साथ खड़ा रहना एक बात है। lalu prasad yadav खाली खड़े हैं कि ये कुछ नहीं है। आरजेडी सिर्फ लाल मुसलमानों के साथ खड़ी दिखती है, ना मुसलमानों को कोई पद देना है, ना मुसलमानों को कोई सम्मान देना है, ना मुसलमानों के लिए योजना बनाना है, ना मुसलमान, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के साथ आप खड़े हैं खिलाफ में, उसी से आप थोड़ी मुसलमानों का क्या नाम है बदलाव हो जाएगा। मुसलमानों का बदलाव तो तब होगा जब मुसलमानों के लिए बजट का एलोकेशन होगा, जब मुसलमानों के लिए योजना बनाई जाएगी, जब मुसलमानों को शिक्षित किया जाएगा, जब मुसलमानों के लिए आरक्षण की व्यवस्था होगी। तो सब काम किसने किया? सब काम तो Nitish kumar ने किया है। तो हम विरोधी कैसे हो गए? क्योंकि हम भाजपा के साथ हैं, इसलिए आपको लगता है कि हम विरोधी हैं। और क्योंकि आपको लगता है कि आप कुछ करिएगा नहीं, हम खड़े रहेंगे उनके बगल में, हमको लगेगा कि हम क्योंकि हमको वोट मिलता जाए। तो आप तो मुसलमानों को as a vote bank use कर रहे हैं, हम मुसलमानों को एज ए सिटीजन यूज कर रहे हैं, दोनों में फर्क है ना। Nitish kumar ने इस देश में कोई भी ऐसी प्रदेश में मुसलमान मुख्यमंत्री भी अपने प्रदेश में आईएएस, आईपीएस और बीपीएससी के परीक्षार्थियों के लिए कोचिंग की व्यवस्था की है, रेजिडेंशियल कोचिंग का। आ जाइए हज भवन में अढ़ाई सौ लोग मुसलमान के बच्चे पिछले तीन साल में यहाँ के बीपीएससी की परीक्षा पास किए, किसकी वजह से? सेवेंथ पे कमीशन मदरसा में किसने लागू किया, किसकी वजह से? बाईस हजार मदरसों को सरकारीकरण किसने किया, किसकी वजह से? और आप तो पहले आए थे मदरसा में, यहाँ पर सरकारीकरण के लिए आपके ऊपर लाठी चला था lalu prasad yadav के राज में। आप भागलपुर राइट में जिसको Nitish kumar ने बरी कर दिया उसको सजा किसने दिलाया?
इतना बड़ा भागलपुर राइट हुआ, किसने सजा दिलाया? नीतीश कुमार ने केस ओपन करा करके सजा दिलवाया। और आज भी जो लोग उस भागलपुर क्या नाम है, जो राइट्स हुए थे उसमें जो लोग विक्टिम हैं उनको पैसा कौन भेज रहा है महीना? नीतीश कुमार। आप नीतीश कुमार के कामों को नहीं देख रहे हैं, नीतीश कुमार की योजनाओं को नहीं देख रहे हैं। आज नीतीश कुमार ने सभी जिलों में निर्णय किया है कि हम रेजिडेंशियल विद्यालय बनाएंगे उनके लिए। और जब आए थे नेता तो पूरे मुसलमानों के लिए इस प्रदेश में उन्होंने सर्वे कराया कि कितने मुसलमान के बच्चे स्कूल के बाहर हैं और उनके लिए तालमी मरकज का गठन किया। किसने किया? आप तो कुछ नहीं किया। आपके समय तो पैंतालीस हजार पैंतालीस करोड़ का बजट था। आपके समय तो अल्पसंख्यक कल्याण का पैंतालीस करोड़ का बजट था, बाईस हजार करोड़ में। ये तो नीतीश कुमार ने उस बजट को सात गुना बढ़ाया।
प्रधानमंत्री मोदी यूक्रेन दौरे पे है पोलैंड के बाद, और उन्होंने कहा है कि यूक्रेन में शांति बहाल होने के लिए जो भी संभव प्रयास हो वो भारत करेगा।
ये, ये अच्छी बात है। आ, आ, हमारी विदेश नीति और सशक्त हो, मजबूत हो, और हमारे प्रधानमंत्री हमारे आसपास जो भी हमारे यहाँ के हमारे जो देश हैं उनके साथ हमारी नीति और हमारा विदेश नीति और हमारे बायलैटरल रिलेशनशिप और सशक्त हो, मजबूत हो, इसके लिए तो माननीय प्रधानमंत्री जी पहले से प्रयासरत ही हैं। और हम तो हमेशा शांति का, हमारा देश जो है हमेशा शांति का पक्षधर है कि कहीं भी अनरेस्ट है तो उसको हम ठीक करें। तो यूक्रेन दौरा, रशिया पुतिन जी से बातचीत, ये सब पहले से भी कर रहे हैं। हम समझते हैं कि बायलैटरल जो हमारा रिलेशनशिप है और बायलैटरल टॉक से और संबंध हमारे अच्छे होंगे।